एवरीवन, आज हम बात करेंगे Tally Prime में हम bills of material का सेटिंग कैसे करेंगे। सो जनरली हम कब यूज़ करेंगे bills of materials. So for example suppose कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, वहाँ अलग अलग रॉ मटेरियल मिला के एक फाइनल फिनिश प्रोडक्ट बन रहा है। So in this kind of scenario हम BOM का यूज़ करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो भी आइटम्स है मेरे tally में वो मैं दिखा दूँ। तो यहाँ देखिए रॉ मटेरियल्स का एक ग्रुप है, यू कैन सी यहाँ cabinet, cables, graphic card, motherboard, power supply, RAM and SSD। अब ये सब एक एक चीज़ मिला के मैं एक फाइनल प्रोडक्ट रेडी करूँगा जिसको मैं बोलूँगा assemble CPU। Okay fine. So ये सब कैसे करेंगे वो देखेंगे। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक आइटम क्रिएट कर दूंगा जो फिनिश प्रोडक्ट का एक पार्ट होगा। सो मैं सिंपली यहाँ चला जाऊँगा गेटवे ऑफ tally पे, यहाँ क्रिएट करूँगा मैं सिंपली, यहाँ मैं स्टॉक आइटम कर दूंगा, यहाँ लिख दूंगा मैं assembled CPU। Okay fine. So यहाँ मैं सिंपली फिनिश प्रोडक्ट सिलेक्ट कर दूंगा, यूनिट में NOS। एंड देखिए ये जो मेन फीचर है सेट कंपोनेंट्स, वो आपको इनेबल करना है। अगर नहीं आ रहा तो F12 प्रेस करके यहाँ से यस करेंगे तो वो यहाँ आ जाएगा। अब मुझे यहाँ सिंपली नेम देना है, सपोज सेम ही नेम मैं एंटर कर दूंगा CPU। नाउ यूनिट कितने बनेंगे तो भाई एक बनेगा। अब ये एक यूनिट बनाने के लिए मुझे कौन से कौन से आइटम का यूज़ करना पड़ेगा। सो भाई कैबिनेट एक होगा, केबल्स हमारा एक रहेगा, ग्राफिक कार्ड भी एक, मदरबोर्ड एक, पावर सप्लाई यूनिट भी एक रहेगा, एंड हमारे केस में रैम दो रहेगी, एंड SSD जो है वो हमारा एक रहेगा। अब ये सब चीज़ों को मिला के मैं एक फाइनल असेंबल CPU बनाऊंगा। ओके, अब जो भी GST वगैरह रेट है वो सिंपली एंटर कर दूंगा मैं। तो ये हमारा नया आइटम क्रिएट हो गया। ओके, एंड ये आइटम बनाने के लिए जो भी हमने कंपोनेंट्स दिए वो सब यूज़ होंगे। ओके, सो देखिए नाउ फिनिश प्रोडक्ट में एज ऑफ नाउ तो कोई आइटम नहीं है, लेकिन फिनिश प्रोडक्ट ग्रुप में हमारा एक आइटम बन गया असेंबल CPU। अब आपको क्या करना है, सिंपली वाउचर्स में आना है, वहाँ आप स्टॉक जर्नल का यूज़ कर सकते हैं to do this kind of thing. Fine. So देखिए अल्टर F7 जैसे ही करूँगा तो हमारा स्टॉक जर्नल का यहाँ ऑप्शन आ गया। लेकिन मैं क्या करूँगा, एक अलग ही वाउचर बना दूंगा bills of material के नेम से। सो उसका पूरा सेपरेट ही हमारा रहेगा रिकॉर्ड। फाइन, बनाऊंगा मैं स्टॉक जर्नल में, लेकिन वो रहेगा अलग रिकॉर्ड। तो सिंपली वाउचर टाइप में आऊँगा, यहाँ नेम दे दूंगा मैं bills of material. Okay, and यहाँ मैं सिलेक्ट कर दूंगा वाउचर टाइप में स्टॉक जर्नल एंड सिंपली मैं सेव कर दूंगा। अब देखिए अगेन मैं वाउचर में आऊँगा, अल्टर F7 करूँगा, तो यू कैन सी यहाँ दो ऑप्शन है, तो मैं bills of material सिलेक्ट कर दूंगा। एंड मेन चीज़ यहाँ चेंज मोड करके आपको सिलेक्ट करना है use for manufacturing journals. Okay, अब देखिए यहाँ मैं असेंबल सीपीयू सिलेक्ट कर दिया, फाइन, जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है। अब देखिए जैसे ही मैं यहाँ क्वांटिटी एंटर करूँगा, यू कैन सी जो भी रेट क्वांटिटी जितने यूज़ होंगे वो सब ऑटोमेटिकली आ गए। सपोज़ यहाँ मुझे दो बनाना है तो देखिए दो आ गए, सेम वे रैम में चार आ गए बिकॉज मैंने वहाँ सेट किया हुआ था। फाइन। अब सपोज़ कोई केस में मुझे ऐसा करना है कि नहीं रैम मुझे तीन कर देना है, तो यहाँ से मैं चेंज कर पाऊँगा, सेम वे रेट वगैरह भी यहाँ से मैं चेंज कर पाऊँगा। फाइन। अब ये जो ऑप्शन है को प्रोडक्ट, बाय प्रोडक्ट और स्क्रैप, ये जनरली वेस्टेज के केस में हम यूज़ करेंगे। एज ऑफ नाउ हमारे केस में इसका कोई यूज़ नहीं है। सिंपली जो इतना सिलेक्ट कर दिया है मैंने वो मैं अब सेव कर दूंगा। ओके, तो हुआ क्या कि सब जो भी अलग अलग कंपोनेंट्स थे वो मिला के मैंने टोटल तीन असेंबल सीपीयू रेडी कर दिए। Fine. So in this way BOM works. Suppose मैं यहाँ स्टॉक आइटम में जाऊँगा, स्टॉक ग्रुप में जाके मैं सिंपली आपको रॉ मटेरियल दिखा दूँ तो यू कैन सी यहाँ सब चीज़ें कम हो गई एंड रैम छः कम हो गई। नाउ यहाँ फिनिश प्रोडक्ट में देखिए असेंबल्ड सीपीयू आ गया हमारा, थ्री क्वांटिटी एंड रेट भी हमारा आ गया। ओके, अब मैं डायरेक्टली ये असेंबल सीपीयू है वो सेल कर पाऊँगा easily. Okay, so in this way we can create bills of material in Tally Prime. Okay, so this is for today. Thanks for watching. Kindly like the video and subscribe the channel. Thank you.